हेलो फ्रेंड्स, सो स्वागत है और एक नए वीडियो में। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट 32 इंच टीवी जो आप परचेज कर सकते हो आप अपने बजट का हिसाब से एंड अभी फ्लिपकार्ट का ऑफर से। सो इन डिटेल्स बात करने वाले हैं। अगर आपका बजट लेस देन 10,000 है तो आपको कौन सा टीवी को कंसीडर करना चाहिए। अगर आपका बजट जो है 11,000 से लेकर 15,000 है तो कौन सा ऐसे है टीवी को परचेज करना चाहिए। अगर आपका बजट 15,000 से लेकर 20,000 तक है तो कौन से टीवी को परचेज करना चाहिए। 20,000 का ऊपर नहीं, मैं बिल्कुल सजेशन नहीं करूंगा कि 20,000 का ऊपर आप कोई 32 इंच वाला टीवी परचेज करें। अगर आप 20,000 स्पेंड करने के लिए एग्री है, अगर आपका बजट है तो आप बेटर है फोर के ऑप्शन पर। सो 32 इंच के स्मार्ट टीवी हमें कंसीडर क्यों करना चाहिए, तो इसका सिंपल आंसर है दोस्तों, जैसे कि हम लोग को सबको पता है कि अगर आप टीवी को ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, आप थोड़ी बहुत इंटरनेट कंटेंट के साथ में, सेट टॉप बॉक्स के साथ में आप टीवी देखते हैं, उतना ज़्यादा आपका यूज नहीं है, आपका बजट भी उतना ज़्यादा नहीं है, यानी आप टीवी पर उतना अमाउंट स्पेंड नहीं करना चाहते हैं। सो ये सारे सिनेरियो होता है, तब आप डिसाइड करते हैं कि चलो एक 32 इंच का स्मार्ट टीवी परचेज कर लेते हैं। मेरा रिक्वेस्ट आपको यही रहेगी वीडियो का स्टार्ट में कि वीडियो को आप ऑन तक देखिए, सो that आपको एक क्लैरिटी मिलेगी। और हम लोग इस वीडियो में ज़्यादातर मॉडल के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, सिंपल मुद्दे का बात करने वाले हैं और आपको कौन सा टीवी को चूज करनी चाहिए, कितना बजट पर चूज करना चाहिए, क्यों चूज करना चाहिए, वो रीजन भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। सो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले, मेरा नाम है लक्ष्मीधर, आप देख रहे हैं Tech LDP Zone। अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे साथ ऐसे कनेक्टेड रहने के लिए और चैनल थोड़ा सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल बटन जरूर दबाइएगा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपका बजट जो है बिलो 10,000 है, जैसे कि मैंने आपको बताया, सो बिलो 10,000 बजट पर कौन सा ऐसा best 32 inch smart TV है जिसको हम लोग कंसीडर जरूर करनी चाहिए। ये जो बिलो 10,000 में बता रहा हूं दोस्तों, ये आपको आफ्टर डिस्काउंट्स, सो डिस्काउंट होने के बाद आपको जो फाइनल प्राइस आएगा 9,500 या फिर 10,100, 200 ऐसा आएगा। सो आसपास 10,000 रहेगा, बिलो 10,000 ही रहेगा। देखो यहाँ पर जो है, अ, बिलो 10,000 सेगमेंट पर मैंने आपको यहाँ पर अभी सेवन टीवी जो है, सात टीवी जो है शेयर करने वाला हूँ। और जैसे ही सेवन टीवीज का डिस्कशन कर लेंगे उसके बाद हम लोग ये भी बात करेंगे कि आपको कौन सा टीवी को परचेज करनी चाहिए और क्यों। सिर्फ एक ऑप्शन या फिर दो ऑप्शन के बारे में हम लोग बात करेंगे, क्योंकि ज़्यादा ऑप्शन बात नहीं करेंगे, थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। सो सबसे पहला टीवी, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं, ये है दोस्तों सैमसंग का ये जो मॉडल है आप देख सकते हो T four three eight zero model है। ये बेसिकली एक एच डी रेडी टीवी है। सो रिजोल्यूशन आपको रहेगी one three double six into seven six eight pixel. So एक क्लीन यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिल जाती है, क्योंकि सैमसंग का टाइजन टीवी ओएस है, स्मार्ट टीवी ओएस है, और जैसे कि आपको बताया ऐसे कोई लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। सो काफ़ी स्मूथ यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। सो ऐसे टीवी में ऐसा कोई लैग वगैरह आपको, हैंग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। सो सैमसंग का इस टीवी पर आपको जो है थोड़ी बहुत इंटरनेट कंटेंट के साथ में, सेट टॉप बॉक्स के साथ में यूज कर सकते हो। वन पॉइंट फाइव रैम प्रोवाइड किया जाता है जो कि टाइजन टीवी पर रैम ऑप्टिमाइजेशन आपको बेटर देखने को मिल जाता है, उतना ह्यूज रैम जो है कंज्यूम नहीं करता है। जो भी रेगुलर ऐप्स है हमें सपोर्ट मिल जाता है। और आपको सैमसंग का जो technology pure colour and contrast enhancer का टेक्नोलॉजी का थ्रू से आपको जो है क्रिस्टल क्लियर विजुअल जो है देखने को मिल जाता है इसमें। यस, सैमसंग का हर टीवी पर अप टू 43 इंच 50 इंच टीवी पर भी इन्होंने वही रिपीट करते हैं। सो यहाँ पर आपको 20 watt sound output Dolby digital का भी सपोर्ट मिल जाएगा। 32-Inch Smart TV पर 20 watt sound output Dolby digital plus technology जो है आप बेहतरीन सेटअप कह सकते हो। लेस देन 10,000 पर आपको एक सैमसंग जैसे ब्रांड वैल्यू एक टीवी आप परचेज कर रहे हो। सैमसंग टीवी प्लस एप्लीकेशन भी आपको इस 32-इंच टीवी पर देखने को मिल जाएगा। सो फ्री में आप जो है कुछ चैनल जो है यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है वो आप देख सकते हो। और इस टीवी पर आपको वन प्लस वन यानी एक वन ईयर जो है कम्प्लीटली प्रोडक्ट का ऊपर में और अनदर वन ईयर जो है आपको एडिशनली पैनल के ऊपर में प्रोवाइड किया जाता है। सो 2 ईयर का आपको वारंटी प्रोवाइड किया जाता है। और नो डाउट सैमसंग का कस्टमर सर्विस जो है काफी फास्ट आपको देखने को मिल जाता है। कनेक्टिविटी ऑप्शन का बारे में अगर बात किया जाए तो आपको दो एच डी एम आई पोर्ट, एक U S B port, WiFi, ethernet, so multiple option आपको देखने को मिल, आपको गेम मोड भी देखने को मिल जाएगा। सो बेसिकली जो है आप इसको टेन थाउजेंड आसपास में परचेज कर सकते हो। H D F C card में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अभी फ्लिपकार्ट। चलिए नेक्स्ट जो टीवी है दोस्तों, ये हमारा टी सी एल का S double five double zero है जो कि 32 इंच का एक फुल एच डी टीवी है। नॉर्मली 32 इंच का फुल एच डी टीवी ज़्यादा ऑप्शन जो है देखने को नहीं मिलता है। सो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकती है आपका। टी सी एल टीवी पर नो डाउट आपको कलर एक्यूरेसी वगैरह काफ़ी हद तक सही देखने को मिल जाती है। टी सी एल का इस टीवी पर आपको नॉर्मली गूगल टीवी ओएस देखने को मिलेगा, साथ में one point five G B RAM के साथ में sixteen G B internal storage, quad core A fifty five processor, साथ में आ, जो ग्राफिक्स प्रोसेसर देखने को मिलेगा G thirty one M P two, जिसका क्लॉक स्पीड रहेगा 550 मेगाहर्ट्ज, जो कि आपको बेटर आउटपुट देखने को मिल सकता है। गूगल टीवी ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिलता है। सो नो डाउट आपको जितना सारे रेगुलर ऐप्स है जो हम लोग इंडिया में यूज करते हैं, Netflix, Prime Video, YouTube, Disney Hotstar, ये सारे के सारे जी फाइव, सब कुछ आपको जो है आ, कुछ एप्लीकेशन जो है ऑलरेडी आपको प्री इंस्टॉल करके दिया जाएगा, कुछ एप्लीकेशन जो है आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि एंड्रॉइड टीवी, गूगल टीवी पर आप ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी आपको बेटर देखने को मिल जाती है। टीवी पर आपको 260 brightness in nits and dynamic colour enhancer and micro dimming feature भी देखने को मिलता है। सो टीसीएल का जैसे कि मैंने आपको बताया कलर एक्यूरेसी वगैरह, पिक्चर का क्वालिटी वगैरह काफ़ी बेटर देखने को मिल जाती है आज compare to other budget price segment TV. और कनेक्टिविटी ऑप्शन भी आपको ऐसे कोई uh, कमी नहीं मिलेगी, जो भी मिनिमम कनेक्टिविटी ऑप्शन आपको देखने को मिल जा रहा है। नेक्स्ट जो टीवी है हमारा दोस्तों, ये है आसर का जे सीरीज, इसको भी आप कंसिडर कर सकते हो। सो ये गूगल टीवी ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर के साथ में one point five G B RAM इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। सो कोर्टेक्स का ए फिफ्टी फाइव प्रोसेसर आपको इस पे दिया गया है। ये एक एच डी रेडी टीवी है। सो आपको रिजोल्यूशन रहे three double six into seven six eight pixel, आपको ट्वेंटी फोर वाट का साउंड आउटपुट जो कि डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाती है। Three H D M I port जो कि वन पॉइंट फोर का, यू एस बी आपको टू पॉइंट जीरो प्रोवाइड किया जाएगा। So two zero twenty four edition TV है। एसी इनपुट पावर रेंज आपको hundred volt AC to two forty volt AC input power range रहेगा। वन ईयर का आपको वारंटी प्रोवाइड किया जाता है, बट सर्विस नो डाउट इसमें बहुत सारे जैसे कि मेल्स आता है, कमेंट्स आता है, थोड़ा आपको फास्ट सर्विस जो है एक्सपेक्टेड करता है कस्टमर, सो वो होनी चाहिए। कहीं ना कहीं थोड़ी लैग हो जाती है किसी ना किसी रीजन से, उसको सुधरने का जरूरत है। नेक्स्ट जो हमारा टीवी है ये Hisense का 32 इंच, जिसका मॉडल नंबर जैसे कि आप देख पा रहे हैं ई फोर्टी थ्री एन। ये एक एच डी रेडी टीवी है। सो गूगल टीवी ऑपरेटिंग के साथ में इसको प्रोवाइड किया जाएगा। आपको एट जी बी इंटरनल स्टोरेज दिया जाता है, thirty watt sound output, Dolby audio का सपोर्ट मिल जाती है आपको, थ्री हंड्रेड ब्राइटनेस नीट्स आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि कलर वगैरह आपको नेचुरल देखने को मिल जाएगा। मल्टीपल कनेक्टिविटी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि तीन एच डी एम आई, दो यू एस बी, एक headphone jack, digital audio, WiFi, Bluetooth, और आपको एसी इनपुट पावर रेंज जो रहेगा hundred volt to two forty volt. So ध्यान रखना, ये जितना सारे टीवीज मैंने आपको बता रहा हूँ ये सारे के सारे जो है लेस देन टेन थाउजेंड या फिर ten, ten thousand one hundred, two hundred ऐसे ही प्राइस रहेगा और थर्टी टू इंच के स्मार्ट टीवीज है। सो नेक्स्ट हमारा जो फिफ्थ टीवी है ये है Infinix का H D ready Google TV. इसका साउंड आउटपुट रहेगा forty watt. So cinematic Dolby audio का आपको सपोर्ट मिल जाती है, one point five G B RAM, eight G B internal storage, all आपको रेगुलर ऐप्स जो है आपको सपोर्टेड है और आपको थ्री हंड्रेड ब्राइटनेस नीट्स देखने को मिल जाती है। हाँ, hundred volt AC to two forty volt AC input power range है आपको, और नो डाउट Infinix का सर्विस वगैरह आजकल भी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। चलिए हमारा जो सिक्स्थ टीवी है ये है Sansui का H D ready smart TV है। सो यहाँ पर भी आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग का सॉफ्टवेयर का साथ में प्रोवाइड किया जाएगा। सो सारे के सारे जो रेगुलर ऐप्स है, YouTube, Disney Hotstar, Netflix, Amazon Prime, Zee five, सारे के सारे आपको सपोर्टेड होगा। सो इसके लिए आपको सोचने का जरूरत नहीं है। ट्वेंटी वाट साउंड आउटपुट, यहाँ पर आपको डॉल्बी डिजिटल का सपोर्ट मिल जाएगा। Hundred ten volt AC to two forty volt AC input power है, जो कि बढ़िया बात है। और आपको दो साल का वारंटी प्रोवाइड किया जाता है और नो डाउट Sansui का जो कस्टमर सर्विस है आप ठीक ठाक कह सकते हो। अब हमारा जो सेवन्थ टीवी है ये है Coocaa का H D ready Google TV है। यहाँ पर भी आपको डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाएगा, twenty watt sound output, three hundred brightness in nits के साथ में आपको आईपीएस पैनल प्रोवाइड किया जाता है। सो इस टीवी को आप किसी भी कॉर्नर से बैठ के देख सकते हो, बट थर्टी टू इंच का एक टीवी है, आप ज़्यादा दूरी में अगर बैठोगे तो आपको उतना दिखाई भी नहीं देगा, वो एक्सपीरियंस है उतना मजा भी नहीं आएगा। नो डाउट आईपीएस पैनल होने का रीजन से आप जो है किसी भी वाइड व्यूइंग एंगल आपको प्रोवाइड करता है और किसी भी कॉर्नर पर बैठ के आप टीवी को देख सकते हैं। प्लस पीक्यू एक्सट्रीम पिक्चर इंजन देखने को मिलता है, जो कि Coocaa टीवी पर प्रीवियस मॉडल पर काफी आपको बेहतरीन क्वालिटी ऑलरेडी देखने को मिला है। एआरएम का कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव प्रोसेसर, साथ में आपको ग्राफिक्स जो मिलेगा G thirty one M P two. So all जो कनेक्टिविटी ऑप्शन है वो सारा का सारा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। वन ईयर का आपको वारंटी प्रोवाइड किया जाएगा और नो डाउट कस्टमर सर्विस Coocaa का जो है ठीक ठाक आप कह सकते हो। सो ये सेवन टीवी में से कौन सा टीवी को परचेज करना चाहिए, क्योंकि सारे के सारे जो टीवी है आपको नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर ten thousand two hundred three hundred आसपास में आप जो है परचेज कर सकते हो। सो यहाँ पर सिंपल सा बात है, अगर आप बेटर कलर एक्यूरेसी यानी आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी ही आपका इंपॉर्टेंट से है, तो फिर मैंने आपको जो पहला बताया सैमसंग का जो टीवी, ये वाला टीवी, इसको आप कंसिडर करना। आपको सेटअप बॉक्स का साथ में थोड़ी बहुत इंटरनेट कंटेंट आप कंज्यूम करोगे तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगी। सेकंड ऑप्शन, अगर इसको आप नहीं चाहते हो, क्योंकि ये ten thousand two hundred four hundred ऐसा हो सकता है आफ्टर डिस्काउंट, अगर आपको नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड या फिर नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इसका आसपास में चाहिए तो फिर आप जो है कंसिडर कर सकते हो Coocaa। अभी जो रिसेंटली आपको लास्ट वाला मॉडल जो बोला, जहां पर आपको थ्री हंड्रेड ब्राइटनेस नीड्स के साथ में आईपीएस पैनल देखने को मिल रहा है। सो दो ही ऑप्शन है, और मेरा फाइनल कंक्लूजन भी आपको वही रहेगा कि सैमसंग का वो वाला टीवी आप जो है परचेज कर सकते हो। सैमसंग का हो या फिर कोका का हो, एच डी रेडी अगर आपका चाहते हो फुल एच डी टीवी तो फिर आप जो है आपके लिए एक ही ऑप्शन है, वो है टी सी एल। करते हैं अगर आपका बजट जो है इलेवन थाउजेंड से लेकर फोर्टीन थाउजेंड तक है तो आपको कौन से टीवी को कंसिडर करनी चाहिए। सो यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शन के बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा ऑप्शन भी देखने को नहीं मिलता है। पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। सो यहाँ पर आपको मैं सिर्फ तीन मॉडल के बारे में बताऊंगा। ये तीन मॉडल में से कौन से टीवी को चूज करना है वो भी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। सो पहला जो मॉडल है ये है एल जी का थर्टी टू, जो अभी मॉडल नंबर आप देख पा रहे हैं टू जीरो ट्वेंटी थ्री मॉडल है। सो एल जी का वेबओएस इसमें आपको प्रोवाइड किया जाएगा। सो ये आपको एक क्लीन यूजर इंटरफेस आप एक्सपेक्टेड कर सकते हो, ऐसे कोई लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता है। और आपको जो है ऑप्शन फाइव ए आई प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है, जिसका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाता है प्रीवियस मॉडल पर। आपको इस टीवी पर A I sound, H D R ten, game optimizer, magic remote जैसे इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। और एल जी का जो ग्राफिक्स प्रोसेसर का जो आउटकम है काफ़ी बेहतरीन है। वन ईयर का वारंटी इस टीवी पर आपको प्रोवाइड किया जाता है। Hundred ten volt AC to two forty volt AC input power range रहेगा, जो कि अच्छा बात है। और मिनिमम कनेक्टिविटी ऑप्शन आपको मिल जाता है, इसमें ज़्यादा बात करने का जरूरत नहीं। सेकंड टीवी के बारे में बात किया जाए तो ये हमारे एसर का V series Q L E D TV. So एक थर्टी टू इंच में एच डी टीवी पर अगर आपको एक क्यू एल ई डी टीवी चाहिए तो बिल्कुल आप इसको परचेस कर सकते हो। सो इस टीवी पर आपको जो है Google TV operating software provide किया जाता है, one point five G RAM के साथ में eight G B internal storage, thirty watt sound output, hundred volt AC to two forty volt AC input power range और दो साल का आपको इसमें वारंटी प्रोवाइड की जाता है। सो अगर आपको एक क्यू एल ई डी टीवी चाहिए तो मैंने इसको बिल्कुल रिकमेंड करता हूँ, आप इसको परचेज कर सकते हो। नेक्स्ट जो तीसरा टीवी हमारा रेडमी फायर टीवी, जो कि टू जीरो ट्वेंटी फोर मॉडल है और ओ एस सेवन आपको वहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, twenty watt sound output, one G B RAM के साथ में eight G B internal storage, hundred volt AC to two forty volt AC input power range देखने को मिलता है। सो ये तीनों में से कौन सा बोलने से मैंने आपको रिकमेंड करूंगा कि जो आपको कम प्राइस पर मिल रहा है, आई होप कि आपको जो है एसर का वी सीरीज जो है कम प्राइस पर मिलेगा, क्यू एल ई डी टीवी है, आप उसको कंसिडर कर सकते हो ये तीनों में से। अगर आपका प्राइस रेंज जो है more than fifteen thousand and less than nineteen thousand, eighteen thousand है तो मैंने आपको रिकमेंड करूंगा एक ही मॉडल, यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शन है ही नहीं है। सो आपको जो है बिल्कुल कन्फ्यूजन भी नहीं होना है, सिर्फ आपको ये वाला मॉडल जो है एल जी का आप देख सकते हो। रिमेनिंग, अब अगर मैं रिमेनिंग टीवी को कंसिडर क्यों नहीं किया, मैंने बहुत सारा वीडियो में बताया है। सो, अगर आपका बजट इतना तक है तो ठीक है, अगर मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड है तो आप जो है फोर के पर जाइए, ठीक है। आ, क्योंकि मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड अगर स्पेंड कर रहे हैं तो आपका यूसेज भी उस तरीके से होनी चाहिए। सो, एक फोर के टीवी को आप ले सकते हो मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड बजट पर, फिर थर्टी टू इंच का एक स्मॉल साइज स्क्रीन साइज वाला टीवी आपको क्यों लेना है। सो, इसलिए मैंने जो है रिमेनिंग रिकमेंड आपको नहीं कर रहा हूँ। सो, यही था आज का वीडियो। और अगर आप इन्हीं में से किसी भी टीवी को मॉडल में कन्फ्यूजन है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हो। एंड आई होप कि आपको वीडियो थोड़ा यूजफुल होगा। मिलते हैं किसी नए कंटेंट के साथ में दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नए कंटेंट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।